hello student, इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास ट्वेल्व केमिस्ट्री के लेसन टू से बीवीआई क्वेश्चन, अर्थात very very important questions for board exam. तो स्टूडेंट, इस चैप्टर का नाम है विलयन, इसे इंग्लिश में कहते हैं सॉल्यूशन। तो इस वीडियो में स्टूडेंट हम पढ़ेंगे कि विलयन चैप्टर से बहुविकल्पीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट हैं, किस चैप्टर से? विलयन चैप्टर से। ठीक है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा ताकि आपको पता चल सके कि कौन-कौन से क्वेश्चन इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे दो क्वेश्चंस करूंगा जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो उन क्वेश्चन का आंसर जरूर कीजिएगा। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला जो हमारा आता है वो है बहुविकल्पीय प्रश्न। तो बहुविकल्पीय प्रश्न इस वीडियो में हम दो बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे, यानी कि इस चैप्टर के दो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। तो देखिए, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, शुद्ध जल की मोलरता होती है। तीन बार आपके board exam में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो बच्चों, शुद्ध जल एच टू ओ की मोलरता कितनी होती है? चार ऑप्शन आपके पास हैं, पचपन पॉइंट पाँच छः, पाँच पॉइंट पाँच पाँच छः, जीरो पॉइंट एक एट, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो एक आठ। ठीक है, तो इसमें से जो सही आंसर है स्टूडेंट वो है पचपन दशमलव पाँच छः। तो फर्स्ट बहुविकल्पी आपका क्या है, शुद्ध जल की मोलरता जो होती है बच्चों पचपन दशमलव पाँच छः होती है। अब मोलरता क्या होती है, मोलरता कैसे निकाली जाती है, जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप मोलरता को पढ़ सकते हैं, मोलरता निकाल सकते हैं। इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल भी मैं आपको बता चुका हूं, उसको भी जाकर देख सकते हैं। सेकंड देखिए बच्चों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर से, निम्नलिखित में से कौन सा अणुसंख्य गुणधर्म है? यानी कि चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, ऐसा कौन सा है जो अणुसंख्य गुणधर्म है, ठीक है, अणुओं की संख्या को दर्शाता है। तो देखिए बच्चों, आपके पास यहां पर भी चार ऑप्शन है, दो बार पूछा जा चुका है बोर्ड आप board exam में। तो ऐसे चार ऑप्शन आपके पास दिए रहेंगे, कोई जरूरी नहीं है यही चार ऑप्शन हो, कुछ बदला भी जा सकता है, तो आप लोग सही आंसर को चुनिएगा। ठीक है, फर्स्ट है श्यानता, सेकंड है परासरण दाब, थर्ड है प्रकाशिक घूर्णन, फोर्थ है पृष्ठ तनाव। इनमें से कौन सा अणुसंख्य गुणधर्म है? तो बच्चों इसका सही आंसर है परासरण दाब। दो आपके बहुविकल्पीय क्वेश्चन है इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको लेना हो, या फिर नोट कर लीजिए अगर आपको नोट करना हो तो, आप इसे उचित समझें तो। तो ये दो क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट थे बहुविकल्पीय में विलयन चैप्टर से। और भी क्वेश्चन है तो उनको भी आप लोग देख लीजिएगा। दो क्वेश्चन मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। देखिए बच्चों, अब आपकी बारी आती है अति लघु उत्तरीय प्रश्न की। ठीक है, तो देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न में मैंने एक न्यूमेरिकल लिया है। आपको पता है ये जो चैप्टर है न्यूमेरिकल का चैप्टर है, अर्थात इसमें न्यूमेरिकल कई न्यूमेरिकल हैं, जैसे मोलरता, मोललता, मोल प्रभाज, नॉर्मलता, फार्मलता, इन सबको निकालना पड़ता है हमें विलयन चैप्टर में। तो देखिए ये मोलरता का है, मोलरता, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में क्या है, पांच दशमलव आठ पांच ग्राम सोडियम क्लोराइड दो सौ मिली जल में घुला है, विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो पांच दशमलव आठ पांच ग्राम सोडियम क्लोराइड है, दो सौ मिली जल में घुला है, इसकी मोलरता क्या होगी। एक इसी न्यूमेरिकल को, जस्ट इसी न्यूमेरिकल को मैं अभी मैंने लगवाया है, इसको अपलोड कर दिया है इसका वीडियो। इस न्यूमेरिकल का अगर आप सॉल्यूशन चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसका नाम है बच्चों विलयन चैप्टर का महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल, उस उसके द्वारा आप लोग इस न्यूमेरिकल का सॉल्यूशन देख सकते हैं जाकर, ठीक है। तो बिल्कुल यही न्यूमेरिकल है, लेकिन स्टूडेंट अगर ये जो वैल्यूज दी गई हैं पांच दशमलव पांच आठ दो सौ मिली, अगर इसके स्थान पर कोई दूसरा वैल्यू भी आता है तो भी आप इसी फार्मूले को अप्लाई कीजिएगा। आप जाकर उस मैकेनिज्म को समझ लीजिए, आपका मोलरता से संबंधित न्यूमेरिकल आसानी से सॉल्व हो जाएगा। फर्स्ट है बच्चों अति लघु उत्तरीय प्रश्न का ये क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में मैंने क्या रखा है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न में राउल्ट का वाष्प दाब अवनमन नियम लिखिए, इसकी सीमाएं भी लिखिए। दो तीन बार आपके board exam में पूछा जा चुका है, यहां से आप लोग आइडिया लगाइए कितना इंपॉर्टेंट है। तो राउल्ट का वाष्प दाब अवनमन संबंधी नियम, ठीक है, इसको इसमें मैंने बच्चों आपको राउल्ट का नियम पहले बता दिया है, राउल्ट का नियम, ठीक है। वाष्प दाब अवनमन नियम नहीं बताया, लेकिन राउल्ट का नियम बताया है। जाकर अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में राउल्ट के नियम का लिंक है, जाकर वहां से देखिए। और राउल्ट के नियम की सीमाएं भी मैंने उसी वीडियो में बताया है राउल्ट के नियम में, तो उनको भी जाकर देख लीजिए, आपका ये टॉपिक लगभग लगभग क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और वाष्प दाब अवनमन नियम को भी आप समझ लीजिएगा। ये दोनों क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय से इंपॉर्टेंट हैं, वो भी खासकर विलयन चैप्टर से, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिए, नोट कर लीजिए, समझ लीजिए, ठीक है। और अगर चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। देखिए बच्चों, अब ये तो था लघु उत्तरीय प्रश्न। अब इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय प्रश्न कौन कौन से हैं, तो देखिए पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पर पुटअप किया है, क्या है इसमें आपको बताना है स्टूडेंट कि जलीय विलयन में H G C L two, ठीक है, एवं S N C L two दोनों एक साथ उपस्थित नहीं रह सकते, क्यों? तो ऐसा क्वेश्चन आपसे किया गया है कि जलीय विलयन में H G C L two और S N C L two, अगर मान लीजिए कोई जल है उसमें H G C L two और S N C L two को आपस में मिला दिया जाए तो वो दोनों एक साथ उपस्थित नहीं रह सकते, क्यों? तो इसका आंसर मैं आपको छोटा सा दे देता हूं। तो बच्चों इस इसमें क्या होता है बच्चों, H G C L T का एच जी जो होता है, एच जी जो होता है वो अपचयित हो जाता है, अपचयित होकर, ठीक है, H G C L two का जो एच जी है अपचयित होकर H G C L H G C L का सफेद अवक्षेप देता है, ठीक है, सफेद अवक्षेप देता है। इसीलिए जो है बच्चों जलीय विलयन में H G C L two एवं S N C L two एक साथ उपस्थित नहीं रह सकते। तो इसका कारण आप लोगों ने समझा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं, अगर आप लोग इसे अच्छे से समझना चाहें तो देखिए मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं इससे अभिक्रिया भी। तो two H G C L two plus S N C L two दोनों एक साथ उपस्थित क्यों नहीं रह सकते। देखिए यहां पर ये बना लेता है two H G C L और plus S N C L four ये बना लेता है, ठीक है। तो two H G C L बना लेता है, इसका सफेद अवक्षेप प्राप्त हो जाता है, इसलिए जलीय विलयन में H G C L two एवं S N C L two और दोनों एक साथ उपस्थित नहीं रह सकते। इसको आसानी से आप लोग याद कर लीजिएगा, मैंने आपको इसमें सॉल्यूशन भी बता दिया है। देखिए एच जी अपचयित हो जाता है, एच जी सी एल का सफेद अपचयित होकर एच जी सी एल का सफेद अवक्षेप बना लेता है, ठीक है, मर्क्यूरी क्लोराइड का। तो इस प्रकार से रिएक्शन होती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं, लघु उत्तरीय क्वेश्चन जो कि इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आप लोग इस सॉल्यूशन को भी समझ लीजिएगा, ठीक है। तो बच्चों जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन हमारा है उसमें से जो सेकेंड लघु उत्तरीय क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो देखिए आपकी स्क्रीन पर है। बहत्तर ग्राम जल और बानबे ग्राम एथिल अल्कोहल के मिश्रण में दोनों का मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए। अर्थात बहत्तर ग्राम जल है और बानबे ग्राम एथिल अल्कोहल है C two H five O H के मिश्रण में दोनों का मोल प्रभाज आपको ज्ञात करना है। तो मोल प्रभाज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको समझाया है। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक दिया हुआ है, मोल प्रभाज के बारे में समझिए, ठीक है, अच्छे से समझिए और इस न्यूमेरिकल को लगाइए उसी फार्मूले की सहायता से जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, ठीक है। तो सब कुछ मैंने आपको क्लियर करा चुका हूं मैं, और इंपॉर्टेंट जो आपके न्यूमेरिकल्स हैं वो भी उसी पर लगेंगे, क्योंकि आपके इस चैप्टर में मोलरता, मोललता, नॉर्मलता, फार्मलता, उसके बाद में मोल अंश, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है। तो ये सेकेंड क्वेश्चन था बच्चों। इस आप लोग मोल प्रभाज के बारे में जाकर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं इसको भी, ठीक है। अब आता है बच्चों बारी इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट विस्तृत उत्तरीय प्रश्न अर्थात दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो बच्चों इस वीडियो के लास्ट में जो दो क्वेश्चंस आपसे किए जाएंगे वो उसका आंसर आप जरूर दीजिएगा। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, मैं देने की कोशिश करूंगा। देखिए निम्नलिखित को परिभाषित कीजिए। विस्तृत उत्तरीय प्रश्न में आपके ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से। वैसे तो इस चैप्टर से ज्यादातर न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, लेकिन इनको भी समझना जरूरी है। इन्हीं पर न्यूमेरिकल तो आएंगे। मोल अंश ज्ञात कीजिए, मोललता ज्ञात कीजिए, मोलरता ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला है मोल अंश या मोल प्रभाज, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैंने ऊपर भी बताया।
सेकेंड है बच्चों, मोलरता क्या है, इसको भी परिभाषित कीजिए, सूत्र भी लिख दीजिएगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा। थर्ड बच्चों, मोलल, मोलर, मोलरता, ये मोललता है, ये मोलरता है, दोनों को समझाया है, दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर वहां से देख लीजिएगा। चौथा है द्रव्यमान प्रतिशत, इसको भी आप लोग लर्न कर लीजिएगा। चार चीजें ऐसे आपसे विस्तृत उत्तर में पूछ लिया जाएगा कि इन सबको परिभाषित कीजिए, और इसके लिए आपको विस्तृत उत्तरीय में जो है बच्चों ये पांच अंक मिलते हैं। ठीक है, तो देखिए अब आपको क्वेश्चन आता है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन क्या है बच्चों, क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है बच्चों, 90 ग्राम जल में 1.8 ग्राम ग्लूकोज का मोल प्रभाज कितना होगा। यानी कि 90 ग्राम जल है, इसमें 1.8 ग्राम ग्लूकोज का मोल प्रभाज कितना होगा। अगर आप लोग आंसर दे सकते हैं तो जरूर दीजिएगा। आंसर देने से आप लोगों का प्रैक्टिस बढ़ेगा और आप लोग अच्छे से अच्छे तैयारी कर सकेंगे। तो मोल प्रभाज आपको ज्ञात करना है। मोल प्रभाज का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, अगर आप लोग नहीं जानते हैं ज्ञात करना तो उसको भी सीख सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन इस क्वेश्चन ऑफ द डे का बच्चों, विलयन का वह घटक बताइए जिसकी मात्रा कम होती है, क्या कहलाता है। विलयन का ऐसा घटक जिसकी मात्रा विलयन में कम हो वो क्या कहलाता है, विलेय की विलायक। दो ऑप्शन है आपके पास, दोनों में से कोई एक सही है, कौन सा सही है आप लोग आंसर दीजिएगा। तो ये दो क्वेश्चन बच्चों आपका है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। छोटा छोटा क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करके आंसर दे दीजिए। इसको आप लोग तो जानते ही होंगे क्योंकि मैं आपको विलयन, विलेय और विलायक के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ, पढ़ा चुका हूँ, वो भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दूंगा, आप लोग जाकर देख लीजिए। बच्चों जितने भी लिंक मैंने दिए हैं वो इस चैप्टर से इंपॉर्टेंट है, जाकर अगर आप देख, देखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं तो देख सकते हैं। तो स्टूडेंट आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो के द्वारा आपको बहुत सारी जानकारी मिल चुकी होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए जिनको इस वीडियो की आवश्यकता है। और स्टूडेंट जो चैनल पर नए हों सब्सक्राइब भी कर लें। Thank you.